और अब बात करोना के बढ़ते मामलों की करेंगे सबसे पहरे बात महराश की क्योंकि वहाँ पर करोना की रफ्तार कुछ कम भले हुई हो लेकिन अब भी देश के आधे केसिस महराश से ही आ रहे हैं कैसे लगातार केसिस में इजाफा हो रहा था देश भर में पिशले 24 गंटे में 56,211 मामलों आये जिसमें माराश का योगदान 27,918 मामलों का था मौते कुल देश भर में 271 जिसमें माहराश्टर में ही अकेले 149 मौत का आकड़ा पिशले 24 गंटे में यानि कि आधे केसिस जो है देश भर के वो माहराश्ट से ही आ रहे हैं नए केसिस 27,918 माहराश्ट में पिशले 24 गंटे में और मौते 149 आक्टिव केसिस की संख्या 3,44,542 मौंबई की ये तस्वीरे बता रही है कि आखिर देश के आधे कोरोना केस माहराश्ट में ही क्यों हो रहे हैं और हर दस्वा कोरोना मरीज मौंबई का क्यों है भले ही माहराश्ट में कोरोना के केस कुछ कम हुए है लेकिन अब भी हजारों की तादाद में केस आना बता रहा है कि अभी संकर तला नहीं है मंगलवार को महराश्च में 27,918 नए केस आए और 149 लोगों की मौत हो गई डेथ रेज दो फीसदी के करीब जा चुकी है आक्टिव केस की तादाद भी 3,40,000 से जादा हो चुकी है राज्च में केस कुछ कम भले ही हुए हो लेकिन मुंबई में खत्रा लगतार बढ़ रहा है मुंबई में कोरोना के नए केस 4,758 रहे जबकि 10 लोगों ने दम तोड़ दिया मुंबई में अब तक 600 इमारतों को कंटेन्मेंट जोन के रूप में सील किया जा चुका है वाक्सिनेशन पर अब सारा जोर है मुंबई मिनिसिपल कॉर्पोरेशन के कमिशनर इकबास सिंग ने भी टीका लगवाया महराश्ट पर संकट लगातार गहराता जा रहा है सरकार लॉकडाउन पर भी गंभीरता से विचार कर रही है और सीएम उधभ बार बार इसकी चेतावनी दे चुके हैं मुंबई से मुस्तफा शेख, दिवेश सिंग और विद्या के साथ आज तक बिरो नवस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप हमें उमीद है ये विडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही है आज तक और इस विडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले